So hey guys and welcome back to the channel. I hope आपको ये सीरीज़ अभी तक बहुत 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 पसंद आ रही होगी। So in this lecture will take back some feedbacks, ठीक है। तो आप कमेंट करके बता सकते हो कि अभी तक आपको क्या अच्छा लगा, क्या नहीं अच्छा लगा, what improvements I can make in this series, ठीक है। सो अब हम बात करते हैं यार आज की वीडियो की, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए यार आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सो यार अभी तक हमने क्या क्या कर लिया, अभी तक हमने खाली थोड़ा बहुत हमारा बेसिक्स देखा है, स्टैक के फ्लोज देखे हैं, तो हमने रफली इतना देख लिया कि अब हम recursion के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो उन्हें देख के आओ, बिकॉज ये बहुत ही रिलेटेड लगने वाला है आपको। सो, मैंने आज एक क्वेश्चन पिकअप किया जो कि बहुत ईजी, यानी ईजी भी नहीं, बेसिक लेवल का क्वेश्चन है, but something which we will solve using recursion. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है आपको। ये ऐसे अदरवाइज इटरेटिव मेथड से भी आता होगा, बट अगेन मैं आपको काफ़ी चीज़ें यहाँ सिखाने वाला हूँ इन दी प्रोसेस। सो शुरू करते हैं यार आज के लेक्चर को। तो हम कौन सा क्वेश्चन आज सॉल्व करने वाले हैं? So basically we are going to convert a number from decimal to binary, ठीक है। तो decimal to binary, अभी decimal क्या होता है, बाइनरी क्या होता है, इसका छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूँ। तो ज़ीरो टू नाइन जो हमारे नंबर्स होते हैं उनसे मिलाकर के कोई भी नंबर अगर बन रहा है तो वो एक decimal नंबर हुआ। एंड बाइनरी क्या होता है, ज़ीरो से वन के बीच में मिला करके, अच्छा बोथ इंक्लूसिव, यानी ज़ीरो एंड नाइन यहाँ आएगा, ज़ीरो एंड वन यहाँ आएगा, इनसे मिला के कोई भी नंबर बन रहा होता है तो इसे हम कहते हैं बाइनरी, ठीक है, इसे हम कहते हैं decimal. Now how in mathematics या फिर जनरली हम कैसे इसे कन्वर्ट करते हैं, तो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास कोई नंबर है one zero zero and this is a binary number, ठीक है, let's assume this is binary and I want to convert it to decimal, so how will I do it. मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे तीन नंबर्स है ना, एक दो तीन, तो मैं तीन बार टू लिख देता हूँ, two two two, okay. Then यहाँ पर हम लगा देते हैं प्लस साइन, ठीक है। तो प्लस साइन अभी लगाते हैं आपको, पहले मैं बता देता हूँ क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे। पहला डिजिट क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। तो फिर will start from this digit and will say okay zero into two to the power zero plus sign. अगला क्या है, अगला अगेन मेरा ज़ीरो है, तो zero into two to the power one, तो ये देखो ये एक इंक्रीमेंट हो रहा है, यहाँ ज़ीरो था यहाँ पे वन होगा, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे plus sign, then this is what, this is one, then one into two to the power two, so this will be basically four plus zero plus zero. So अगर हमें decimal में कभी भी फोर लिखना हो, सॉरी बाइनरी में कभी भी फोर लिखना हो, so that will be hundred in decimal, hundred in binary, ठीक है। So one zero zero in base two is equal to four base ten, ठीक है। तो decimal का फोर बाइनरी का हंड्रेड होता है। हंड्रेड एक्चुअली से हम नहीं कहते, इसे हम वन ज़ीरो ज़ीरो ही कहते हैं, ठीक है। So this is how conversion works. अब हम यहाँ पे क्या सॉल्व कर रहे हैं, हम यहाँ पे उल्टा काम कर रहे हैं, तो एक बार उल्टी चीज़ भी देख लेते हैं। So let's say I want to represent hundred in terms of binary, ठीक है। तो हंड्रेड एक decimal है, मुझे इसे बाइनरी में कन्वर्ट करना है, जो कि अल्टीमेटली हमारा आज का क्वेश्चन भी है। तो ये काफ़ी सिंपल है, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आपको जिसे कन्वर्ट करना है, तो मुझे किसे कन्वर्ट करना है, मुझे हंड्रेड को कन्वर्ट करना है, तो मैं हंड्रेड को यहाँ रखूँगा। एंड मुझे किस में कन्वर्ट करना है, मुझे बाइनरी में, यानी कि टू से, तो मैं टू को यहाँ पे लिखूंगा। एंड then हम इसे डिवाइड करते जाएंगे एंड इधर हम क्या लिखेंगे, रिमाइंडर्स लिखेंगे, ठीक है। सो टू कितने जा हंड्रेड होता है, टू फिफ्टी टाइम्स हंड्रेड होता है, सो this will be zero, ठीक है। Then two, twenty five times fifty होता है, रिमाइंडर अभी भी हमारा ज़ीरो क्योंकि कंप्लीट डिवीजन चल रहा है, यहाँ पे टू है ऑब्वियसली, ठीक है। Then again, uh, मुझे इसे करना है तो two, uh, twelve times twenty four, this will be one. Then again, uh, two six times twelve will have a remainder of zero, ठीक है। Then again up to how many times, so two thrice will be six, remainder is still zero. Then मेरे पास थ्री है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम कहेंगे ठीक है it will be two one time, two one ज़ा टू, ठीक है, three minus two is one, remainder is one. Now again two and यहाँ पर वन कितने टाइम्स जाएगा, तो ज़ीरो टाइम्स जाएगा, एंड यहाँ पे रिमाइंडर वन आ जाएगा। तो whenever you hit a zero here you have to stop, ठीक है। अब हम आंसर कैसे प्रिंट करेंगे, इस फैशन में, will go from bottom up. तो सबसे पहले क्या है, सबसे नीचे वाला वर्ड देखो, one, then one, then zero, then zero, then one, then zero, then zero. Now how we can verify it, हमने अभी देखा, हम इसे कन्वर्ट करते हैं, ये हमारा बाइनरी नंबर है, ठीक है। कैसे ये सही है, इसे हम कैसे कन्फर्म कर सकते हैं, हमने जैसे पिछले, लाइक कन्वर्ट करके इसे पहले देखा था। So let's try to convert into decimal and let's see क्या होता है, ठीक है। तो ये टू पावर ज़ीरो जाएगा, ये टू पावर वन जाएगा, ये टू पावर टू जाएगा, ठीक है। तो two power two is four, then ये टू पावर, थ्री जाएगा, ये टू पावर फोर जाएगा, ये टू पावर फाइव जाएगा, two power five is thirty two, then ये टू पावर सिक्स जाएगा विच इज़ सिक्सटी फोर, ठीक है। तो sixty four plus thirty two is ninety six plus four is hundred, so we got hundred, ठीक है। बाकी सारे जीरोस होने वाले हैं।
So that's how we can verify, ठीक है। तो अब आपको एक मोटा मोटा आइडिया लग गया कि हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, बट हम इसे कोड कैसे करेंगे, how we are going to code it down, ठीक है। तो अगेन अब हमने कुछ कुछ केसेस वेरीफाई किए, तो अगेन तीन चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। वो क्या होती हैं, सबसे पहले मुझे बताना होता है कि बेस केस क्या है, मतलब रुकना कब है। तो आपने देखा हम कब रुके, जब हमें ज़ीरो मिल गया। ज़ीरो क्या मिल गया, जो मेरा नंबर था, ठीक है, जिसको मैं डिवाइड करता जा रहा था जब तक वो ज़ीरो नहीं हुआ, यानी कि एन की वैल्यू लेट्स से आपने कैपिटल एन से आपने कैपिटल एन इनपुट दिया है एंड एन मैं ऐसे एज ए जेनरिक कह रहा हूँ, तो एन की वैल्यू एन टू ज़ीरो जा सकती है। Zero is my base case, यहाँ पे मुझे रुकना है, इससे नीचे मैं नहीं जा सकता, ठीक है। And you can not divide a positive number below zero. ये चीज़ आपको पता होगी कि आप ज़ीरो को कितनी बार भी किसी नंबर से डिवाइड कर लो वो ज़ीरो ही रहेगा, वो नेगेटिव नहीं हो जाएगा। वी आर नॉट सब्ट्रैक्टिंग है, ठीक है। This is basic maths. तो हमने यही किया यहाँ पे कि हमारा बेस केस जो है वो ज़ीरो हो गया, यानी कि जब तक मेरा एन ज़ीरो नहीं हो जाता तब तक मुझे ये काम करना है। क्या काम करना है, व्हाट वी वर डूइंग, ठीक है। सो रिकर्सिव मेथड क्या था हमारा, रिपीटिंग स्टेप्स क्या थे हमारे, ठीक है, रिपीटिंग स्टेप्स क्या थे हमारे, we were dividing the number, ठीक है, dividing the number by what, dividing it by two, यानी कि हम कर रहे थे एन बाई टू। ये हमारा क्या है, रेपिटेटिव टास्क है। इन इन चीज़ों के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके पुरानी वीडियोस में। अगर आपको नहीं पता कि मैं बेस केस क्यों बोल रहा हूँ, रिपीटेटिव टास्क क्यों बोल रहा हूँ, तो आप फिर कंफ्यूज हो यहाँ पे, ठीक है। Third parameter is our input. मुझे इनपुट क्या चाहिए, तो इनपुट चाहिए मुझे एक नंबर चाहिए, ठीक है। सो हम उसी नंबर को बार बार क्या कर रहे हैं, डिवाइड बाय टू करके अगली बार इनपुट ले रहे हैं, ठीक है। क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, देखो अगर मैं आपको ऊपर दिखा भी दूँ, ठीक। सो अगर आप यहाँ पे ध्यान दो तो मेरा इनिशियल एन था हंड्रेड, देन मैंने इसको डिवाइड कर, जो आंसर है वही मेरा अगला एन है, जो आंसर है वही मेरा अगला एन है, ठीक है। यानी आपको दिख रहा है कि हमारा इनपुट क्या हो रहा है, हर बारी सेम ही जा रहा है, एन ही है हमारा इनपुट और कुछ नहीं है हमारा इनपुट। डिवाइड हमने टू से ही करना है, ठीक है। तो हमारा क्या चेंज हो रहा है, वेरी क्या हो रहा है यहाँ पे, इनपुट वेरी हो रहा है, और वो कैसे हो रहा है, वो डिवाइड बाई टू ही नेक्स्ट हमारा इनपुट है, ठीक है। सो दैट्स डन. अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे सिंपली कोड करना है। तो तीन चीज़ें हमने डिस्कवर कर ली, बट अभी अगर आपको यहाँ पे एक और फ्लो दिख रहा हो, अच्छा चलो मैं पहले कोड दिखाता हूँ, कोड करते हैं, ट्राई करते हैं कोड करने का, देन हम उसे कंसोल पे रन करके वेरीफाई भी करेंगे, ठीक है। So how are we going to say कि वी आर करेक्ट और नॉट, तो हमें क्या करना है, हमें कोड लिखना है which is let's say it is void void convert, ठीक है। ये मेरे फंक्शन का नाम मैंने ले लिया कन्वर्ट। इनपुट हमारे पास क्या होना चाहिए, इनपुट हमारे पास एन यू एम मीन्स एक नंबर होना चाहिए, ठीक है। ना how we are going to start, सबसे पहले let's write the base case, ठीक है। बेस केस पहले लिख लेते हैं। तो बेस केस क्या है कि इफ़ जो हमारा नम है वो जब भी क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए then we need to return return what return nothing यहाँ से फंक्शन वापस जाएगा, फंक्शन की कॉल को हम वापस भेज रहे हैं। ये this is a void function, ठीक है। So we need not return any value, जिस रिटर्न कीवर्ड लिखने से ये ट्रेस बैक होने लगेगा, ये फंक्शंस पॉप होने लगेंगे recursion Stack से, ठीक है। ये चीज़ हम सीख चुके हैं ऑलरेडी, अगर आपने भी वीडियोस नहीं देखी हैं तो अगेन देख के आओ, वरना you will get a lot of confusion here, ठीक है। अब हमने बेस केस कर लिया, what is my repetitive task, I need to convert it, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने इसी फंक्शन को वापस से कॉल किया है, मैंने रिकर्सिवली कॉल किया, which what will be my input next time, hundred था, फिर अगला इनपुट 50 था, फिर अगला इनपुट 25 था, फिर 12 था, we are dividing it by two, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा, नंबर बाई टू, ये हमारा नेक्स्ट इनपुट है। अब कैची स्टेप क्या है, ठीक है, क्या मैं फंक्शन बंद कर दूं? नहीं, मुझे आंसर चाहिए। ये क्या कर रहा है, ये टास्क तो परफॉर्म कर रहा है, बट मुझे आंसर चाहिए। मेरा आंसर क्या है, देखो, so let's discuss here again. यहाँ पे हुआ क्या था, यहाँ मैं डिवाइड किया, मैंने आ, कुछ लिखा, क्या लिखा मैंने यहाँ पे, हमारा रिमाइंडर लिखा, this is what, this is remainders, ठीक है। मुझे अल्टीमेटली इन रिमाइंडर्स को प्रिंट कराना है, बट कैसे प्रिंट कराना है, मैंने इसे कैसे प्रिंट किया, क्या मैंने इसे इस डायरेक्शन में लिखा या फिर इस डायरेक्शन में लिखा? तो ऑब्वियसली मैंने ये सेकंड वाला ऑप्शन चूज किया, यानी मैंने नीचे से ऊपर लिखा है, this is how we write it, ठीक है। तो ये कैसे आया, one one zero zero one zero zero, यानी कि अगर आप इसे एक recursion Stack की तरह समझो, ठीक है, तो ये फंक्शन का डब्बा है, ये फंक्शन का डब्बा है, recursion Stack का डब्बा है ये। यहाँ पे मैंने पास किया था हंड्रेड, ठीक है, then मैंने पास किया फिफ्टी, then मैंने पास किया ट्वेंटी फाइव, then मैंने पास किया ट्वेल्व, then मैंने पास किया सिक्स, then मैंने पास किया थ्री, then मैंने पास किया वन, then मैंने पास किया zero. This was my base case. तो ये रिटर्न कर गया, आप ये इसे रिटर्न करेगा, तो ये क्या है, ये ये वाला स्टेप है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे वन प्रिंट करना होगा। आपको बात समझ में आई? तो यानी कि मुझे वापस आते समय प्रिंट करना है। क्या प्रिंट करना है, इन रिमाइंडर्स को प्रिंट करना है, ठीक है। How will I get a remainder, modulus sign लगाओ भाई, ठीक है। सो, अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अब आप कैसे कर सकते हो इस चीज़ को, ठीक है। So this is as simple as it gets. मुझे वापस आते समय प्रिंट करना है, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, हम प्रिंट करते हैं, we'll say print, obviously system dot out dot print L N या फिर सी प्लस प्लस है तो सी आउट, ठीक है। यहाँ पे क्या प्रिंट करना है, नंबर Modulus two, modulus means remainder, ठीक है। हम कन्वर्ट करते गए, देन हम रिमाइंडर को प्रिंट कर रहे हैं, तो ये आपका आंसर इसी फैशन में देगा, पहले वन फिर वन फिर जीरो एंड जो भी था आगे, ठीक है। हमने ऊपर देखा था क्या है यहाँ पे, तो ये जो भी था आपको दिखा देता हूँ मैं एक मिनट, ठीक है। सो यही प्रिंट होगा यहाँ पे, ठीक है, एग्जैक्टली सेम चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी। नाउ अब मैं इस चीज़ को वेरीफाई करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। बट उसके पहले what we did, we just have to recall something कि हमने क्या किया यहाँ पे। तो आपने देखा होगा इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, हमने जाते समय क्या किया, जाते समय हमने वैल्यूज लिखी, बट जब हम रिटर्न कर रहे थे, ठीक है, वापस आते समय हमने क्या किया, वी स्टार्टेड प्रिंटिंग देम, ठीक है। तो ये कौन सा स्टेप होता है, आपको मैंने सिखाया है, ये कब होता है, जब मैं रिटर्न कर रहा हूँ तब ये चलेगा, तो ये वापस आते समय ये स्टेप्स चल रहे हैं, ठीक है। तो मैंने वही तो वहाँ पे आपसे क्या कहा था, हमें इसे उल्टा लिखना है, नहीं हमें वापस आते समय इसे प्रिंट करना है एक एक बाद एक, ठीक है। So this is how it works. अभी मैं आपको इसे कोड करके दिखाता हूँ एंड आई होप आपको ये चीज़ें काफ़ी क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी। So let's open our coding console which is Geeks for Geeks, ठीक है। तो इसकी यार मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप इसे, अ, खुद भी ट्राई कर सकते हो। So if again base case लिखते हैं सबसे पहले, एन इक्वल इक्वल ज़ीरो है। So what are we going to do, we are going to do absolutely nothing, हम यहाँ पे रिटर्न कर जाएंगे, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, we need to call the function recursively. जो टास्क मुझे करना है रिकर्सिवली उसे हम परफॉर्म करते हैं, which is to binary, and here we need to pass n by two, ठीक है। एंड वापस आते समय हमें क्या करना है, हमें प्रिंट करना है। तो we'll say system, uh, one second, system dot out dot print, print L N नहीं लिख रहे, क्यों नहीं लिख रहे, क्योंकि हम आपको यहाँ पे आउटपुट दिख रहा होगा, दिस इज हैपनिंग, uh, कंटिन्यूसली, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे स्पेसेस नहीं चाहिए। So system dot out dot print and we are going to print n modulo two, ठीक है। So I think we are good to go. हमने बेस केस लिख दिया, हमने रिपीटेटिव कंडीशन लिख ली, हमने वापस आते समय प्रिंट भी करके देख लिया। Let's try to compile and run this. Okay, so, uh, ठीक है, तो हमारा expected output and your output perfectly match कर रहा है। तो इसे एक बार सबमिट करके देख लेते हैं, देन मैं आपको हंड्रेड भी प्रिंट करके अलग से दिखाऊंगा। सो हंड्रेड बाई हंड्रेड सारे टेस्ट केसेस पास हो गए, बट लेट्स से मुझे कस्टम इनपुट भी दिखाना है। सो ये बेसिकली थ्री क्या है, three means number of test cases. So मुझे एक ही टेस्ट केस चाहिए and the value I want is hundred, ठीक है। तो we'll verify our answer from here. So I hope you can see my screen right now. It's double one double zero one double zero, and what we did here was again the same thing.
Double one double zero one double zero, ठीक है। तो यार ये थी आज की लेक्चर में मैंने आपको एक बेसिक क्वेश्चन समझाया एंड हम ऐसे कई सारे क्वेश्चन अभी आगे और वीडियोस में करने वाले हैं, बिकॉज ये सीरीज ऐसी होने वाली है जिसमें आप साथ-साथ बहुत कुछ लर्न करने वाले हो, ठीक है। सो आई होप आपको आज की वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो, मैं आपके कुछ वैल्यू एडिशन कर पाया हूँ नॉलेज में। So that's it for today, मिलते हैं यार आपसे अगली वीडियो में। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care and do like this video, ठीक है, बाय।